हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल HINDUSTANI STUDIO में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि jungleerummy kaise khele और junglee rummy खेलकर पैसे कैसे कमाएं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो को पूरा देखिएगा। चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आपको jungleerummy का जो एप्लीकेशन है वो आपको डाउनलोड करना पड़ेगा। यहाँ पर आप जैसे ही इनकी ऑफिशियल वेबसाइट jungleerummy dot com पर विजिट करोगे तो यहाँ पर सबसे नीचे आपको डाउनलोड नाउ का एक बटन मिलेगा, उस पर सिंपली आपको क्लिक करना है और उस पर क्लिक करने के बाद आपको डाउनलोड अगेन या फिर डाउनलोड पे आपको क्लिक कर देना है। तो दोस्तों मैंने जो है यहाँ पर ऑलरेडी जो है junglee rummy एप्लीकेशन को डाउनलोड किया हुआ है, तो इसलिए यहाँ पर जो है मेरे सामने ऑप्शन आ रहा है डाउनलोड अगेन। और यदि आप फर्स्ट टाइम करोगे तो आपके सामने डाउनलोड का ऑप्शन आएगा। तो यहाँ पर दोस्तों ये 9 एम बी के करीब का जो है ये एप्लीकेशन है, काफ़ी कम एम बी का है, आपका ज़्यादा स्पेस भी नहीं ये, अ, घेरेगा और बहुत ही अच्छा जो है यह एप्लीकेशन है यदि आप रम्मी खेलना चाहते हो। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर हम क्या करते हैं कि एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेते हैं और इंस्टॉल करने के बाद आपको स्टेप बाय स्टेप बताते हैं आपको क्या करना है। तो यहाँ पर हम इंस्टॉल कर लेते हैं एप्लीकेशन को, थोड़ा सा यहाँ पर टाइम लगेगा। तो हमारा जो एप्लीकेशन है दोस्तों यहाँ पर इंस्टॉल हो रहा है और अभी जो इस टाइम पे इंस्टॉल हो चुका है। यहाँ पर अभी गूगल प्ले स्टोर की तरफ से स्कैनिंग हो गया है और सिंपली जो हम इसको ओपन करते हैं तो ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को आएगा और यहाँ पर आपको रजिस्टर नाउ इट्स फ्री का एक ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पर सिंपली आपको अपना मोबाइल नंबर एंटर करना है और यदि आप चाहें तो आप अपने जीमेल अकाउंट के थ्रू भी जो है यहाँ पर एक अकाउंट क्रिएट कर सकते हो। नीचे आपको कंटिन्यू विद गूगल का ऑप्शन मिलेगा, उस पर क्लिक करके आप अपने जीमेल के थ्रू जो है यहाँ पर अकाउंट क्रिएट कर सकते हो। और यदि दोस्तों आपने ऑलरेडी इसमें अकाउंट बनाया हुआ है तो सिंपली यहाँ पर आपको एक ऊपर जो है लॉगिन का ऑप्शन मिलेगा, आपको लॉगिन पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको अपना अकाउंट जो है यहाँ पर लॉगिन कर लेना है। तो यहाँ पर दोस्तों मैं जो है एक नया अकाउंट क्रिएट करके आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों हमने अपना मोबाइल नंबर जो है एंटर कर दिया है। उसके बाद सिंपली हम यहाँ पर क्लिक करेंगे रजिस्टर फॉर फ्री और जैसे ही दोस्तों आप इस पर क्लिक करोगे तो आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा और वो ओटीपी जो है यहाँ पर ऑटोमेटिकली डिटेक्ट कर लिया जाएगा और ऑटोमेटिक डिटेक्ट होने के बाद आपका जो अकाउंट है यहाँ पर बन जाएगा। तो अकाउंट बनाने के बाद दोस्तों आपको थोड़ी सी फॉर्मेलिटीज़ और करनी पड़ेगी। आपको अपना के अपना बैंक अकाउंट आपको ऐड करना पड़ेगा डिपॉजिट के लिए, विड्रॉल के लिए। डिपॉजिट के लिए कुछ नहीं लगेगा, डिपॉजिट आप अपने यूपीआई के थ्रू भी कर सकते हो, लेकिन जब भी आप कैश विन करोगे तो उसको आपको ट्रांसफ़र करना पड़ेगा अपने बैंक में या फिर अपने यूपीआई में। तो उसके लिए जो है आपको यहाँ पर केवाईसी करना होगा। तो केवाईसी करना दोस्तों बहुत ही ईजी है, आप खुद से कीजिएगा। यदि आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो, मैं आपको गाइड करूँगा किस तरीके से आपको केवाईसी करना है। और यदि आप लोगों का ज़्यादा रिक्वेस्ट आता है तो मैं उसके ऊपर एक डिटेल्ड वीडियो लेकर आऊँगा। तो आज की इस वीडियो में दोस्तों हम बात करने वाले हैं कि junglee rummy kaise khele. तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर आपको ऊपर की तरफ जो है यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन मिलेंगे, कैश, प्रैक्टिस और टूर्नामेंट्स। टूर्नामेंट्स में दोस्तों बहुत से टूर्नामेंट जो है आपको एंट्री फ़ी के साथ आपको देखने को मिलेंगे और बहुत से जो है आपको यहाँ पर फ्री में भी देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पर थोड़ा सा वेट आपको करना पड़ेगा और उसके बाद जो है यहाँ पर आपके सामने टूर्नामेंट का जो लॉबी है वो आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पर आपको कैश, जैसा कि मैं आपसे बोला कि कुछ टूर्नामेंट जो है यहाँ पर आपको एंट्री फ़ी के साथ खेलने को मिलेंगे और कुछ जो है आपको यहाँ पर फ्री के साथ खेलने को मिलेंगे। तो अभी दोस्तों हम आपको यहाँ पर गेम खेल के दिखाएंगे, तो आप हमारे साथ बने रहिएगा, वीडियो को देखते रहिएगा। आज की इस वीडियो में आप रम्मी खेलना सीख जाओगे, junglee rummy में कैसे रम्मी खेलना है वो आपको पूरा समझ में आ जाएगा। बस वीडियो को पूरा देखते रहिएगा। और दोस्तों यदि आप अभी तक हमारे साथ बने हुए हो तो आपसे मेरा एक छोटा सा रिक्वेस्ट रहेगा कि प्लीज़ हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। यहाँ पर आपको ऐसे ही वीडियोज़ देखने को मिलते रहेंगे। तो चलिए दोस्तों अभी आपको बताते हैं, यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन मिलते हैं, पॉइंट, पूल और डील। तो दोस्तों पॉइंट रम्मी, पूल रम्मी और डील रम्मी, ये तीन प्रकार के अलग-अलग गेम होते हैं। तो यहाँ पर हम सबसे पहले आपको पॉइंट रम्मी खेल कर दिखाते हैं। पॉइंट रम्मी में आपको कितने प्लेयर के साथ खेलना है वो भी यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलता है। यहाँ पर आप दो प्लेयर के साथ खेल सकते हो, छः प्लेयर के साथ खेल सकते हो। सेम ऑप्शन जो है यहाँ पर आपको पूल में मिलेगा और सेम ऑप्शन जो है यहाँ पर आपको डील में मिलेगा। तो यहाँ पर हम दो प्लेयर के साथ इस टाइम पे पॉइंट रम्मी खेलेंगे। तो यहाँ पर हम प्ले now कर देते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हो कि काफ़ी अच्छा जो है इसका एक लुक है, देखने में काफ़ी इजी है। यहाँ पर आपको पूरा गाइड किया जाएगा। यदि आप एक न्यू हो, आपको रम्मी खेलना नहीं आता है, आपको junglee rummy एप्लीकेशन यूज करना नहीं आता है, तो आपको पूरा यहाँ पर बताया जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले आपको मैंने जो एक पिछला वीडियो बनाया था अपना रम्मी कैसे खेले, आप मेरे यूट्यूब चैनल पे विजिट करके वो वीडियो देख भी सकते हो। तो उसमें मैंने आपको डिटेल में बताया है कि रम्मी कैसे खेले। और दोस्तों वो वीडियो जो है यहाँ पर आपको आई बटन में भी शो हो जाएगा, आप उस पूरी वीडियो को देख के यहाँ पर रम्मी खेलना सीख सकते हो। और उसके बाद भी यदि आपको कोई दिक्कत आता है तो आप जो है कमेंट कर सकते हो, मैं आपकी पूरी हेल्प करूँगा।
तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हो कि सबसे पहले हमको यहाँ पर एक प्योर सीक्वेंस बनाना होगा। प्योर सीक्वेंस का मतलब क्या है कि बिल्कुल प्योर है, इसमें कोई भी जोकर या फिर कोई भी ये जो साथ में जो हमारा तीन जो यहाँ पर जोकर निकल के आया है तो वो भी तीन का जो भी कार्ड है वो मतलब जोकर का काम करेगा। तो उसके बिना जो यहाँ पर सीक्वेंस बनेगा उसको हम बोलेंगे यहाँ पर प्योर सीक्वेंस। तो सबसे पहले हमको एक प्योर सीक्वेंस बनाना है और प्योर सीक्वेंस बनाने के बाद हमको यहाँ पर एक इम्प्योर सीक्वेंस या फिर एक प्योर सीक्वेंस यहाँ पर हमको बनाना होगा। तो यहाँ पर दोस्तों हम गेम भी आपको खेल कर दिखा रहे हैं और साथ के साथ जो यहाँ पर आपको कुछ बेसिक रूल्स जो है रम्मी खेलने के वो भी आपको बता रहे हैं। तो यहाँ पर जैसे कि हमारा दोस्तों आप देख सकते हो प्योर सीक्वेंस बन गया है और अभी जो है यहाँ पर हमारा एक काम और हो गया है, मैं आपको बताऊंगा। यहाँ पर आप देखोगे कि हमारा जो है यहाँ पर एक सीक्वेंस, सीक्वेंस बोलो या फिर एक इम्प्योर सीक्वेंस बोलो, तो यहाँ पर जो है हमारा एक इम्प्योर सीक्वेंस भी बन गया है क्यू के ए के साथ, और यहाँ पर प्योर सीक्वेंस ऑलरेडी हमारे पास था ही। तो अब यहाँ से जो हम आठ को जो यहाँ पर रिमूव करेंगे और हमारे पास यहाँ पर अभी जो है ये चार कार्ड आपको दिख रहे होंगे जिनकी टोटल वैल्यू आपको दिख रहा है अट्ठारह पॉइंट जो है यहाँ पर हमारे इस टाइम पे दाव पे लगे हुए हैं। तो दोस्तों मैं सिंपल भाषा में आपको बताऊँ तो रम्मी खेलने में आपको सबसे पहले सबसे पहले आपका जो मन में बात रहना है वो ये रहना है कि मुझको जो है एक प्योर सीक्वेंस बनाना है। कम से कम तीन कार्ड का कोई भी सीक्वेंस या कोई भी सेट या कोई भी इम्प्योर सीक्वेंस बनेगा तो कम से कम तीन कार्ड तो आपको चाहिए रहेंगे। तो ये कार्ड भी हमारे काम का नहीं है। तो कम से कम आप देखोगे यहाँ पे एक दो तीन, तीन कार्ड यहाँ पे है और यहाँ पे आप देखोगे एक दो तीन, तीन कार्ड यहाँ पे है और एक दो तीन, तीन कार्ड ही यहाँ पे है। अधिक से अधिक सीक्वेंस में आप कितने भी लगाओ जितने हो सकते हैं, लेकिन अधिक से अधिक सेट में कितने हो सकते हैं चार, क्योंकि चार ही टाइप के जो है हमारे पास चार सूट के जो है यहाँ पर हमारे पास कार्ड होते हैं, जिसे हम बोलते हैं हुकुम बोलते हैं, कुपान बोलते हैं, चिड़ी बोलते हैं और यहाँ पर ईंट बोलते हैं। हिंदी भाषा में तो ये बोलते हैं, इंग्लिश में थोड़ा नाम अलग रहेगा। इंग्लिश में भी यदि मैं आपको बताऊँ तो इंग्लिश में ये जो कार्ड होता है इसको हम बोलते हैं हार्ट, इसको हम बोलते हैं यहाँ पर डायमंड, इसको हम यहाँ पर बोलते हैं क्लब, और ये जो पड़ा हुआ है जिस पर मैं क्लिक कर रहा हूँ इसको हम बोलते हैं यहाँ पर आ, क्या बोलते हैं इसको, इसको हम इंग्लिश में बोलते हैं स्पेड। तो अभी जैसे कि यहाँ पर सिक्स आ रहा है तो हमको ये नहीं उठाना है, तो हम यहाँ से कोई दूसरा कार्ड उठाएंगे और यहाँ से जो है अभी हम पाँच को रिमूव करेंगे। तो इस तरीके से दोस्तों आप देख पा रहे होगे कि मैंने यहाँ पर अभी चार कार्ड यहाँ पर यूज कर लिए हैं। तो सीक्वेंस में तो मैं जितना चाहे उतना यूज कर सकता हूँ, लेकिन आप देखोगे कि जैसे अभी मेरे पास यहाँ पर सात आठ नौ दस है, तो इसके बाद मैं जे क्यू के ए तक तो इधर यूज कर सकता हूँ राइट साइड में। और यदि हम लेफ्ट साइड की बात करें तो यहाँ से हम इक्के को लेकर छः तक जो है हम यहाँ से यहाँ पर यूज कर सकते हैं। इक्का, दुआ, तिया, चौगा, पाँचा, छक्का, ये सभी जो है हम यहाँ पर कार्ड इस प्योर सीक्वेंस में यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हो कि हमारा जो यहाँ पर गेम है वो यहाँ पर बन गया है और पाँच के साथ जो हम यहाँ पर फिनिश करेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों आपने देखा कि सबसे पहले हमने यहाँ पर एक प्योर सीक्वेंस बनाया जो कि आपको हमारी स्क्रीन पर दिख रहा होगा। उसके बाद हमने यहाँ पर एक प्योर, प्योर बने तो भी सही है, यदि प्योर नहीं बनता है दूसरा तो आप यहाँ पर इम्प्योर सीक्वेंस भी बना सकते हो जोकर को यूज करके। उसके बाद आपका मन जो करे वो आप बनाओ, सेट बनाओ, आप कितना भी और सीक्वेंस बनाओ, कुछ भी बनाओ, उसके बाद आपकी इच्छा है। तो यहाँ पर दोस्तों आप देखोगे कि हम जो है यहाँ पर विन कर चुके हैं। तो दोस्तों आपने इस वीडियो में देखा किस प्रकार से हम पॉइंट रम्मी खेलते हैं। पॉइंट रम्मी का मतलब क्या होता है दोस्तों, यहाँ पर जो हमारे पास कार्ड होते हैं, टोटल जो कार्ड होते हैं उनका जो टोटल वैल्यू होता है यहाँ पर अस्सी होता है, एट्टी, एट्टी टोटल पॉइंट होता है। यदि आपका कुछ भी नहीं बना है, आपका ना ही तो प्योर है ना ही इम्प्योर है, आपके पास कुछ भी बना हुआ नहीं है, तो आप जो है टोटल एट्टी पॉइंट यहाँ पर लॉस करोगे। और एट्टी पॉइंट के हिसाब से आप कौन से पॉइंट का आप यहाँ पर गेम खेल रहे हो, जैसे कि मैं आपको यहाँ पर दिखा देना चाहता हूँ, तो इसको मैं यहाँ से बैक कर लेता हूँ। तो दोस्तों आप यहाँ पर कैश गेम में जब भी आप जाओगे तो वहाँ पर दोस्तों आपको पॉइंट गेम में पॉइंट वैल्यू सेलेक्ट करने का एक ऑप्शन आएगा, जिसको आप कम बढ़ती यहाँ से इस तरीके से कर सकते हो। तो जैसे कि समझो आपने एक, अ, रुपये पॉइंट वैल्यू आपने सेलेक्ट किया तो आपका जो एंट्री फ़ी रहेगा वो रहेगा आपका अस्सी रुपये, एट्टी रुपीज़। तो यहाँ पर जो है मैंने आपको जैसा कि बताया टोटल जो कार्ड रहते हैं उनकी जो टोटल वैल्यू होती है वो होती है अस्सी, एटी। तो यहाँ पर मल्टीप्लाई किया वन इंटू एटी, तो यहाँ पर आ गया एटी। तो यदि आप इसको कम करते हो, आप इसको जीरो पॉइंट वन करते हो, तो यहाँ पर आपका आठ रुपये जो है यहाँ पर आपका दाव पे लगेगा। तो बेसिकली दोस्तों यहाँ पर है क्या कि जब भी आप पॉइंट गेम में पॉइंट लॉस करोगे तो उसके बदले में आप अपना कितना कैश जो है आप दोगे। जैसे कि फॉर एग्जांपल के लिए यदि आप यहाँ पर ओनली एक पॉइंट लॉस करोगे तो आपको यहाँ पर जीरो पॉइंट वन देना पड़ेगा। और दोस्तों यदि समझो कि आप यहाँ पर दस पॉइंट आप यहाँ पर लॉस करोगे तो यहाँ पर आपको एक रुपया देना पड़ेगा। और यदि दोस्तों आप समझो कि एटी पॉइंट आप पूरे लॉस करते हो तो आपको यहाँ पर आठ रुपये जो है देना पड़ेगा, मतलब कि आठ रुपये जो है आप यहाँ पर लॉस कर जाओगे। तो ये होता है दोस्तों बेसिकली पॉइंट वैल्यू का मतलब। तो जब भी आप गेम खेलो, स्टार्टिंग में जब भी आप खेलो तो इसको बहुत कम से खेलो, पॉइंट जीरो फाइव का यहाँ पर एक कम से कम टेबल है, आप इसको खेलो स्टार्टिंग में और धीरे धीरे करके आप जो है यहाँ पर इसको बढ़ाओ। तो ये तो हो गया दोस्तों पॉइंट रम्मी। और दोस्तों सबसे इजी जो है वैसे पॉइंट रम्मी है, उसके बाद बहुत से लोग पूल भी खेलते हैं, डील भी खेलते हैं। और अभी यहाँ पर एक नया ऑप्शन भी आ गया है स्पिन एंड गो। तो ये एक नया ऑप्शन यहाँ पर आया है। यहाँ पर एंट्री फ़ी काफ़ी हैवी हैवी है, नीचे कम की भी है।
तो स्पिन एंड गो भी एक नया है, यदि आप स्पिन एंड गो के बारे में एक डिटेल्ड वीडियो चाहते हो तो हम आपको ज़रूर बताएंगे और इसके लिए एक अलग सेपरेट वीडियो लेकर आएंगे। बाकी दोस्तों मैंने आपको आज की वीडियो में पॉइंट रम्मी खेल कर दिखाया junglee rummy में। और यदि आप दोस्तों चाहते हो कि मैं इस वीडियो की सीरीज़ को कंटिन्यू रखूं तो मैं चाहता हूं कि मैं आगे आपको अगली वीडियो में junglee rummy में पूल रम्मी कैसे खेले उसका वीडियो मैं आपके लिए लेकर आऊँ। और उसके बाद मैं आपको junglee rummy में डील रम्मी कैसे खेले उसके बारे में आपको बताऊँ। और उसके बाद यदि होता है तो मैं स्पिन एंड गो के बारे में आपको बताऊँ। तो दोस्तों यदि आप भी चाहते हैं ऐसे कंटिन्यू वीडियो पाना तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा कि हाँ सर हम चाहते हैं आप हमारे लिए कंटिन्यू एक वीडियो लाओ जिससे हम सीख सके और हम अच्छा खासा अर्निंग जो है junglee rummy से कमा सके। दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही था। आज की यह वीडियो आपको कैसी लगी है प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और दोस्तों इस वीडियो में आपसे एक छोटी सी गुजारिश है, यदि आपको यह वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिएगा और इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में हमको बताइएगा कि आज का यह वीडियो आपको कैसा लगा। अगली वीडियो में जल्द ही मुलाकात करेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।